नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम एक डिजाइनर topi बनाएंगे कॉटन के fabric की। तीन से छः महीने के बच्चे तक आप ये पहना सकते हैं। इसमें एक दो इंच आप बढ़ाकर ले सकते हैं। ये देखिए, ये तीन महीने की, ये देखिए बच्चे के लिए मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो ये मैंने इसके जो भी पार्ट्स हैं वो लिए, इनका मेजरमेंट मैं आपको दिखा देती हूँ। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लें। तो देखिए बारह बाई बारह का fabric लिया है, लंबाई चौड़ाई बारह इंच है और जब हम इसका सर्कल बनाएंगे तो छः इंच का बनेगा। और ये देखिए इसको सिक्स मंथ तक भी आप बच्चे को पहना सकते हैं। अगर थोड़ा बहुत छोटा है तो आप इसको बढ़ा सकते हैं, अदरवाइज़ ये बिल्कुल सही नाप का आ जाएगा पाँच तीन से पाँच छः महीने के बच्चे तक। ये देखिए, तो ये सिक्स पॉइंट दो इंच के कुछ लगभग सर्कल है। जितना आपका कवर हो रहा है उतना आप पूरा ले लें, उसमें कपड़ा एक्स्ट्रा ना निकालें। ये देखिए इस तरीके से मैंने सर्कल को यहाँ पर कट कर लूँगी। लाइनिंग और मेन fabric को मैंने पहले से ही अटैच किया हुआ है, ये देखिए। और नीचे भी मैंने कॉटन का मोटा fabric लिया है ताकि बच्चे को जब पहनाएं तो सर्दी वगैरह से उसका अच्छे से बचाव हो सके। तो ये देखिए सेंटर में कट हम यहाँ पर लगा देंगे और इधर जो दूसरी साइड है वहाँ पर मैं चार इंच यहाँ पर लूँगी। अगर आपका एक डेढ़ साल का बच्चा है तो आप पाँच इंच लीजिए और थोड़ा ज़्यादा बड़ा है तो छः इंच। छः इंच हम यहाँ पर लास्ट लेते हैं। देखिए ये जो पार्ट है हमारा आठ इंच का, इसमें हमें कोई प्लेट नहीं डालनी है। बाकी का जितना भी एरिया है सब में प्लेट डालकर तैयार करना है। प्लेटें हमें इतनी डालनी है कि हमारे जो भी नाप है, जैसे मेरे बच्चे की राउंड बारह इंच है तो मैं बारह इंच यहाँ पर इसको रखूँगी। तो ये देखिए बराबर बराबर प्लेटें हम यहाँ पर डाल लेंगे। एक जैसी डालें, कहीं छोटी कहीं बड़ी ऐसे ना डालें, इससे क्या है कि फिनिशिंग नहीं आएगी। तो आप एक जैसी कोशिश करें कि एक जैसी हो आपसे। ये देखिए इस तरीके से ये हमने इसमें डाल लिया है। देखिए अब हमें मेजरिंग टेप से क्या करना है कि ये प्लेटें जो हमने डाली है वो हमें मेजर करना है कि ये हमारा बारह इंच है कि नहीं। बारह इंच से कम ना हो, हाफ इंच ज़्यादा रह सकता है, हाफ या एक इंच। ये देखिए मेरे साढ़े बारह इंच यहाँ पर आ रहा है, तो हाफ इंच से कोई ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, इसलिए हाफ इंच को मैं यहाँ पर छोड़ देती हूँ। ये देखिए, और अब साढ़े बारह का ही हमें जो आगे का कपड़ा लेना है वो लेना है। पीछे जो हमने ये देखिए जो चार इंच पर निशान लगाया था उसको इस तरीके से कट कर देंगे। तो ये सेफ इस तरीके से हमारी topi की आ जाएगी, बहुत अच्छे से बनेगी topi. और डिजाइनर है, आप इसको छोटे मोटे जो भी फंक्शन पार्टी होते हैं उनमें पहना सकते हैं बच्चों को। ये देखिए, और तरह तरह की सुंदर सुंदर टोपियां मैंने जो वीडियो अपलोड किए हुए हैं चैनल पर, आप जाकर देख सकते हैं और बना के अपने बच्चों को पहना सकते हैं। अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो आप पूछ सकते हैं। आठ इंच देखिए लंबा मैंने यहाँ पर बुकरम लिया है, तीन इंच उसकी चौड़ाई है। उसको इस तरीके से हम जैसे कैप होती है उस तरीके से आगे की साइड जो वो वाला पैटर्न हम यहाँ पर बनाएंगे। तो इसको मैंने ला, ये लाइनिंग पर अच्छे से पेस्ट कर लिया है। अभी देखिए जहाँ से मैं चौक पर निशान बना रही हूँ वहाँ हमें इसको सिलाई लगानी है। नीचे मेन Fabric रखा है, ऊपर लाइनिंग। तो मेन Fabric को आपको सीधा रखना है, ये देखिए। और इस तरीके से इसके किनारे से लेते हुए सिलाई हम यहाँ पर लगा देंगे। किनारे पर सिलाई ना चढ़ाएं बुकरम के, बिल्कुल उसकी जड़ों में सिलाई लगाते हुए इस तरीके से देखिए जहाँ जहाँ मैंने निशान बनाया सेम उसी तरीके से इसको बना लेना है। ये देखिए अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। वीडियो को कंप्लीट देखें, स्किप ना करें। बहुत सुंदर topi बनने वाली है। ये देखिए मेजरमेंट आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पर जो इसकी जो पैटर्न रहेगा, बनाने की जो प्रोसेस रहेगी वो बिल्कुल सेम है। अब किनारे से सिलाई लगा देंगे, देखिए बिल्कुल राउंड में, ताकि अच्छे से जम जाए और बहुत अच्छे से उभर के आए। ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगा ली हमने। और नीचे देखिए सेंटर हमने इसका ले लिया है। सेंटर में आप topi का भी सेंटर ले लें, आगे से जो आपने प्लेटें डाली हैं उसका, तो वो भी मैं सेंटर निशान लगा लूँगी। और इस तरीके से थोड़ा सा Fabric नीचे की तरफ हम कम कर लेंगे और सेंटर से देखिए इस तरीके से सेंटर पर रखते हुए Pin अटैच कर लें आप, ताकि आपको एक जगह ये खिसके ना, जब सिलाई लगाएं तो बिल्कुल एक जगह फिक्स रहे। अब हम सिलाई यहाँ पर लगाएंगे तो ये देखिए ये जो मेरा ऊपर का कपड़ा है ये मेरा लगभग साढ़े चौदह इंच था, तो जो भी एक्स्ट्रा होगा हम बाद में कट कर देंगे। तो आप थोड़ा बड़ा ही लें, छोटा ना लें, क्योंकि इस तरीके से जब हम जॉइंट करते हैं तो कपड़ा थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा Fabric लिया है। और जो तैयार है हमें बिल्कुल बारह इंच यहाँ पर रखना है। जितनी हमारी प्लेटें topi में पड़ी है उतना ही हमें ये पूरा जोड़ना है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसको लगा दिया है और बिल्कुल फिनिशिंग से मैं आपको इसको लगाना दिखाऊंगी। नीचे की साइड कोई आपका जॉइंट बिल्कुल नहीं दिखाई देगा, सारा बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा। जैसे हम ब्लाउज सिलते हैं कॉलर वाला, उसी तरीके से इसको भी मैं यहाँ पर लगाऊंगी। तो ये देखिए अब ये हमारी पट्टी है, एक पर हमने सिलाई की थी, लाइनिंग वाले पे हमने नहीं करी थी सिलाई, उसको हमने अलग रखा था। तो उसको देखिए इस तरीके से सीधा कर लें बिल्कुल अच्छे से। प्रेस भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। और ये देखिए अब इसको ऐसे अंदर की साइड मोड़ दें। ये देखिए जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से ये देखिए। और जो इसको सीधा करके हमें सिलाई लगा देनी है तो बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई हमारी यहाँ पर आ जाएगी। ये देखिए अच्छे से पकड़ के ऊपर से लगाएं और नीचे से आप ध्यान रखें, देखते रहें कि आपका जो fabric है वो अच्छे से पलटा गया है कि नहीं गया, तो वो चीज़ आप यहाँ पर चेक करें। और इसी तरीके से बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई लगाएं, जो प्लेटें उन पर सिलाई ना लगाएं, नहीं तो ये भद्दी लगेगी। तो बिल्कुल अच्छे से आराम आराम से इस तरीके से इसको बना लें। इसमें कोई ज़्यादा कठिन ये काम नहीं है, बिल्कुल बहुत आसानी से ये लग जाती है। एक दो बार अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत सुंदर topi बना सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल कहीं कोई जॉइंट हमारा यहाँ पर नहीं दिख रहा है और बिल्कुल सारा अंदर यहाँ पर fabric दब गया। एक्स्ट्रा ये देखिए मैं दोनों साइड से इस तरीके से कट कर दूंगी, इसीलिए मैंने यहाँ पर लिया था क्योंकि बाकी बिल्कुल फिनिशिंग से के साथ हमारा ये बन के इस तरीके से तैयार हो जाता है। थोड़ा बहुत भी एक्स्ट्रा लेते हैं तो ये देखिए ये topi की जो सेफ है हमारी ये आ रही है। छोटा बच्चा है इसलिए ये है, आपका बड़ा बच्चा है तो आप अपने अकॉर्डिंग इसके मेजरमेंट ले सकते हैं। और अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगी। तो ये देखिए हम जो बांधने वाली नीचे की साइड जो डोरी है उसको भी इस तरीके से अटैच कर लेंगे। ये देखिए, और बिल्कुल सिंपल है, सभी टोपियों में इसी तरीके से अटैच करती हूँ। सेंटर से दोनों साइड बराबर हो हो हमारी ये डोरी। अगर इस चीज़ का ध्यान रखें, फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप सेंटर कट लगा के सेंटर से जॉइंट यहाँ पर कर सकते हैं। मुझे आइडिया है इसलिए मैं इसको स्टार्टिंग से जॉइंट करके इस तरीके से लगा रही हूँ। मैंने सेंटर से भी जॉइंट करके कई टोपियों में दिखाया है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से पलटेंगे और बाहर की साइड से सिलाई लगाएंगे तो बिल्कुल फिनिशिंग के साथ सिलाई लगेगी हमारी। ये देखिए जैसे मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। सर्दियों में तरह तरह की टोपियाँ अपने बच्चे को आप पहना सकते हैं। मेरे चैनल पर जाकर मैंने अलग अलग पैटर्न्स की topi बनाई हुई है, अलग अलग मेजरमेंट की है, तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो SUBSCRIBE आप ज़रूर करें। तो ये देखिए कितना सुंदर लुक आया है। मैंने बाहर कॉटन की ये लेस भी लगा दी है। अब मैं यहाँ पर दो button यहाँ पर अटैच करूँगी, इससे इसका लुक देखिए कितना सुंदर आ जाएगा। बिल्कुल रेडीमेड जो topi हम बाज़ार से लाते हैं उनसे अच्छी topi हम यहाँ पर बना सकते हैं हाथों से। देखिए topi कंप्लीट होती है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.